नमस्कार किसान भाइयों, आपके इस यूट्यूब channel Hindustan dairy farm में आपका स्वागत है और मैं आपका अपना दोस्त अंकित यादव आपके इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, जो थंबनेल के अंदर आपने Udder देखा है वैसा ही Udder आप अपनी भैंस का बिल्कुल आसानी से अपने घर पर बना सकते हैं। इसमें मैं आपको तीन चार चीज़ बताऊंगा जिनके ऊपर जो पशु का Udder है वो बिल्कुल ज़्यादा डिपेंड करता है। तो किसान भाइयों, बिना कुछ समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। किसान भाइयों, जो भैंस का Udder होता है वो सबसे पहली बात आती है कि जो आपका बुल होता है उसके टेस्टिकल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा डिपेंड करता है कि उसके जो टेस्टिकल का आकार है वो कैसा है। आपने कई बार देखा होगा कि जो बुल के टेस्टिकल होते हैं वो बहुत ज़्यादा उनमें डिफरेंस होता है साइज़ में, क्योंकि इससे ये होता है कि जो आपकी भैंस का Udder है वो उसके अंदर भी बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस दिखेगा। इसलिए आप आपने सिमन लगवाए भैंस को तो इससे पहले ये जानकारी ज़रूर लीजिए कि जो बुल है वो कैसा है, उसको आपने देखा हुआ है नहीं देखा हुआ है। और ज़्यादा बेहतर तो ये रहेगा कि आप अपनी जो भैंस है उसको नेचुरली क्रॉस कराइए, जिससे आपको बुल के बारे में पता चल जाएगा। दूसरे नंबर पर बात आती है कि उसकी माँ के जीन्स के ऊपर, कि या उसके माँ का Udder अच्छा था तो उसका Udder बिल्कुल नेचुरल तरीके से ही बढ़िया बन जाएगा, उसमें किसी प्रकार कोई शंका की बात नहीं है। और किसान भाइयों, जो आपको मैं तीसरी बात मेन बता देता हूँ कि जो Udder होता है वो अपना विटामिन h होती है उससे ग्रोथ होता है उस Udder की। तो दोस्तों, Udder हम बिना जो विटामिन h की दवाई आती है उनके प्रयोग से अपने पशु का अच्छा Udder बना सकते हैं। वो कैसे? दोस्तों, आप अपने पशु का जो बैलेंस डाइट है यानी कि जो फीड है वो नेच बढ़िया तरीके से अच्छा मेंटेन रखें, आपके पशु नेचुरल तरीके से ही Udder ग्रोथ करेंगे। और मैं आपको एक बात बता दूं कि जो अपनी ये विटामिन h की दवाई आती है या जो लिक्विड आती है उनके बारे में एक डॉक्टर से पूछा कि भाई सर कौन सी दवाई लाएं, तो वो बोला भाई एक बात बताओ मुझे, अगर विटामिन इन दवाइयों से ही जो आपके भैंस की Udder बनने लग गया तो बुल को दे दो, बुल के भी Udder बन जाएगा। ऐसा उसने जो मजाकिया तरीके से मेरे को प्रभावित किया, उससे मैं कहना चाहूँगा कि कुछ उन्नीस बीस फ़र्क पड़ सकता है, परंतु ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। ज़्यादा फ़र्क अपने बैलेंस डाइट आप अपने पशु को दीजिए, आपके पशु की बेहतरीन Udder क्वालिटी होगी। और दोस्तों, आपको एक बात और कहना चाहूँगा कि जो अपना हरियाणा है वो मुर्रा पशुधन के अंदर बहुत ज़्यादा एक नंबर पर जा चुका है। इस सिलसिले को ऐसे ही जारी रखे और अपने हरियाणा के पशुधन अच्छे से अच्छे तैयार करें और सीमा पर जवान खेत में किसान जो भाई लगे हुए हैं उनको इस हिंदुस्तान यूट्यूब चैनल की तरफ से बार बार धन्यवाद धन्यवाद।